नमस्कार दोस्तों, NR STUDY में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं संस्कृत का एक टॉपिक है जो कि आपके रीट की दृष्टि से भी अति महत्वपूर्ण है, जिसका नाम है वाच्यम, वाच्य। तो उससे पहले एक मोटिवेशन के साथ क्लास की शुरुआत करते हैं कि जिस मेहनत से आज आप भाग रहे हो, जिस मेहनत से आज आप भाग रहे हो वही कल आपको सफलता दिलाएगी। जिस मेहनत से आज आप भाग रहे हो वही कल आपको सफलता दिलाएगी। झोंक दो खुद को इस आग में, झोंक दो खुद को इस आग में, यही कल आपको हीरा बनाएगी, यही कल आपको हीरा बनाएगी। तो इसी उम्मीद के साथ आगे बढ़ते रहे और चलते रहे, रुक रुकना बिल्कुल नहीं है। तो बिल्कुल चलते हैं आज के वाच्य जो हमारा टॉपिक है, जो कि रीट की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। चलेगा, वाच्य हमारा टॉपिक आ चुका है, तो चलते हैं क्लास की ओर। तो ये आपका टॉपिक है वाच्यम। तो वाच्यम यानी वाच्य, वाच्यम इसकी उत्पत्ति, ये संस्कृत का टॉपिक है आपके और रीट का अति महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो लगभग एक क्लास के अंदर शॉर्ट रूप से बिल्कुल आसान तरीके से समझाऊँगा कि आपको कहीं से पढ़ने की जरूरत भी ना पड़ेगी और आप आराम से सीख जाओगे और मज़ा आएगा। चलिएगा बात करते हैं वाच्यम की। तो उत्पत्ति, तो वाच्यम की जो उत्पत्ति होती है वो वच प्लस नियत धातु से होती है। नियत का अर्थ क्या है यहाँ पर? ये। तो वच प्लस ये मिलकर यहाँ पर क्या बनता है? वाच्यम बनता है। और ध्यान दीजिएगा, वाक्यों की दृष्टि से, वाक्य की दृष्टि के आधार पर वाच्य कितने प्रकार के होते हैं भाई? तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? कर्तवाच्य, क्रमवाची, भाववाची। अरे वाच्य कितने होते हैं भाई? कर्तवाची, क्रमवाची और भाववाची। देखो एक ही बार में पूरा हो रहा है और समझ में भी आ रहा होगा। बिल्कुल समझ में आ रहा है तो जल्दी से कमेंट करके बता दो भाई क्या समझ में आ रहा है। तो कर्तवाच्य, क्रमवाच्य और भाववाच्य। वाच्य कितने प्रकार के होते हैं भाई? तीन प्रकार के, कर्तवाच्य, क्रमवाच्य, भाववाच्य। तो सीधे नाम को पकड़ो, कर्तवाच्य तो सीधी सी बात है, कर, कर्ता प्रधान होगा, कर्ता करने वाला, ठीक है। तो कर्तवाच्य में क्या होगा? कर्ता प्रधान होगा। कर्मवाच्य में क्या होगा? कर्म प्रधान होगा। जबकि भाववाच्य के अंदर ये क्या है? एक आत्मपदेनी, नित्य आत्मपदेनी प्रथम पुरुष एक वचन जो क्रिया होगी, इसके अंदर क्या होगा? जो क्रिया होगी वही यहाँ पर प्रमुख स्थान रखेगी। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो भाव होगा, क्रिया का भाव होगा, वो यहाँ पर क्या रखेगा? प्रधानता रखेगा। आगे समझ में? तो ये तीन प्रकार के होते हैं और तीनों हमने समझ लिए। अब देखो बात करते हैं आगे। कर्तवाच्य के अंदर क्या होता है कि कर्ता प्रधान होता है। कर्ता प्रधान यानी जो प्रमुख रूप होता है, जो प्रमुख कार्य होता है वो कर्ता का होता है। जैसे कि रोहन खेल रहा है तो रोहन क्या कर रहा है? जहाँ क्या का उत्तर आ जाए वो उसका क्रम होगा। कौन खेल रहा है तो कौन कौन जहाँ आ जाए तो वहाँ पर क्या होगा? करता होगा। कैसे? कौन खेल रहा है तो रोहन खेल रहा है तो रोहन क्या यहाँ पर करता है। और जबकि क्या खेल रहा है, क्या कर रहा है तो खेल रहा है तो खेलना यहाँ पर क्या क्रिया है, ठीक है? तो वो चीज़ है। देखिएगा, कर्ता कर्ता में क्या होगी? प्रथमा विभक्ति होगी और क्रिया के अंदर भी क्या होगी? प्रथमा विभक्ति होगी। तो अभी आपको हम फॉर्मूला बता देंगे। देखिएगा, अब बात करते हैं फिर क्रमवाच्य की। तो क्रम के अंदर कम, क्रम प्रधान होगा और क्रम प्रथम विभक्ति होगी क्रम के अंदर और क्रिया के अंदर भी क्या होगी? प्रथम विभक्ति होगी। चलेगा। और भाववाच्य के अंदर क्या होगा? नित्य आत्मने, आत्मनेपदी प्रथम पुरुष एक वचन की प्रयुक्त होगी। चलो इसके बारे में बात कर लेंगे। अब पहले आते हैं हम कर्तवाच्य की ओर। आराम से समझना है एक एक टॉपिक। कर्तवाच्य, तो कर्तवाच्य के अंदर आपको ध्यान रखना है 121। अभी 121 क्यों लिख रहा हूँ? ये देखो, इसका एक तरीके से आप मान सकते हो कि आराम से ये फॉर्मूला है, याद रहेगा। क्यों? क्योंकि जो कर्ता होगा वो कर्ता के अंदर प्रथम विभक्ति और फिर कर्ता के बाद क्या आता है? कर्म। तो कर्म के अंदर द्वितीय विभक्ति, कर्म के बाद क्रिया, क्रिया के अंदर प्रथमा विभक्ति आएगी जब कर्तवाच्य की बात हो। जैसे कर्ता कर्म क्रिया, तो कर्ता एक वचन, कर्म सॉरी कर्ता प्रथमा विभक्ति, कर्म द्वितीय विभक्ति और क्रिया प्रथमा विभक्ति। तो 121 आपको याद रखना है। तो चलेगा उदाहरण की ओर चलते हैं। जैसे देखो, सुरेश ग्रंथ को पढ़ता है। सुरेश क्या पढ़ता है? ग्रंथ को पढ़ता है। तो ग्रंथ यहाँ पर क्या है? कर्म है। कौन पढ़ता है ग्रंथ को? सुरेश पढ़ता है। तो सुरेश क्या हो जाएगी? आपकी कर्ता हो जाएगा। और फिर क्या करता है सुरेश? वो ग्रंथ पढ़ता है। तो पढ़ना, तो यहाँ पर पढ़ना क्या है? क्रिया है। ठीक है। अब देखो मैंने क्या कहा, जब कर्तवाच्य के अंदर हो तो कर्तवाच्य के अंदर जो कर्ता होता है वो आपके प्रथमा विभक्ति होगा, जो कर्म होगा वो द्वितीय विभक्ति होगा, और जो क्रिया होगी वो क्या होगी? प्रथमा विभक्ति होगी। तो देखिएगा, सुरेश की प्रथमा विभक्ति सुरेश, और क्रम की प्रथमा विभक्ति सॉरी क्रम ग्रंथ है ना, तो ग्रंथ की द्वितीय विभक्ति क्या हो जाएगी? ग्रंथम। और पढ़ता यानी पट धातु पढ़ने, जो पढ़ने की क्रिया है तो पढ़ने की प्रथमा विभक्ति क्या होगी? पठती, पट धातु। तो पट की प्रथमा विभक्ति क्या होगी? पठती, पठत, पठंती, पठसी, पठत, पठत, पटामी, पटाओ, पटाम। तो क्या हो जाएगा? पठती। तो क्या हो जाएगा? पठती। तो प्रथमा विभक्ति यहाँ पर आ गई। जो वचन वगैरह है वो आपकी क्रिया के अनुसार चलेंगे। अगर एक वचन हो तो एक वचन, बहुवचन है तो बहुवचन, तो उसके अनुसार वो चलते रहेंगे। चलेगा।
अब बात करते हैं, आराम से आ गया, कर्ता कर्तवाच्य तो बिल्कुल आसान है, आराम से आपको समझ में आ गया होगा। बिल्कुल शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं तो मैंने सोचा कि आपको जल्दी में आराम से शॉर्ट रूप में समझा दे। अगर आपको समझ में आ रहा है तो बिल्कुल आप कमेंट कर सकते हैं। चलेगा, बात करते हैं आगे क्रमवाच्य की। क्रम के अंदर क्रम प्रदान होगा, उसके अंदर 121 था, इसमें ध्यान रखना 311, बेल्ट नंबर 311 है ना। चलेगा, क्रम प्रदान है और क्रम के अंदर भी क्या होगी, प्रथमा विभक्ति होगी और अनुक्त कर्ता में तृतीया विभक्ति। तो यहाँ वहाँ पर कर्ता में प्रथमा विभक्ति थी, यहाँ पर कर्ता में तृतीया विभक्ति, बाकी में प्रथमा विभक्ति चलेगी। और क्रिया क्रम के अनुसार चलती है, सीधी सी बात है, क्रिया जो चलती है वो क्रम के अनुसार चलती है। चलेगा, क्रिया क्रम के अनुसार चलती है, है ना। कि पुस्तकें पढ़ रहा है तो पुस्तकें पढ़ रहा है तो पुस्तकें बहुवचन है, तो आपकी जो क्रिया है वो भी बहुवचन के रूप में होगी, तो उस अनुसार चलती है। जैसे यहाँ क्रिया आत्मनेपदी होगी, क्या होगी, आत्मनेपदी होगी, और क्रिया में आत्मनेपदी रूप चलते हैं। कौन से रूप चलते हैं, ध्यान रखना, आत्मनेपदी रूप चलते हैं, ठीक है। कर्ता कर्म क्रिया, ठीक है, कर्ता तृतीया विभक्ति, कर्म प्रथमा विभक्ति, क्रिया प्रथमा विभक्ति। हो गया ना कि यहाँ पर जो क्रम होगा, जो क्रम होगा वो क्रिया के अनुसार होगा और जो क्रिया होगी वो क्रम के अनुसार चलेगी, यानी दोनों में प्रथमा विभक्ति है। और ऊपर क्या चल रहा था, जो क्रम, जो आपकी क्रिया चल रही थी वो कर्ता के अनुसार चल रही थी, है ना। देखो जो आपकी क्रिया चल रही है ना, जो ये क्रिया पठती, तो ये पूरा आपके कर्ता के अनुसार चल रहा है। अगर इसमें प्रथमा विभक्ति है तो इसमें भी प्रथमा विभक्ति है, और बाकी जो क्रम में है वो द्वितीय विभक्ति है। चलो भाई, समझ में आ रहा तो बिल्कुल अच्छी बात है, चलेगा। देखो ध्यान रखना, क्रमवाच्य के अंदर मूल धातु में यते जोड़ते हैं, ठीक है, यते है ना, पठ्यते है, रम्यते, गम्यते, तो इस प्रकार आपको यते जोड़ना है, मूल धातु में यते जोड़ना है क्रमवाच्य जब आप बनाते हो। चलेगा, जैसे मूल धातु में पट, तो पट का क्या हो जाएगा, तो एक वचन होता है यते और द्विवचन होता है यते और बहुवचन में हो जाएगा यतन, यंते, है ना। चलेगा, अब हम बात करते हैं जैसे पट्यते, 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 पट्यन्ते, ठीक है, इस प्रकार आपको जोड़ना है। तो यहाँ पर जो क्रम चलता है वो क्रिया के अनुसार चलता है, ठीक है। चलेगा, बात करते हैं आप आकारांत धातुएं ई में परिवर्तित हो जाती है, आकारांत इकारांत में हो जाती है। आकारांत में क्या आएगा, उपसर्ग आ के रूप में आता है और इकारांत में ई के रूप में आता है, बिल्कुल। तो इकारांत में चेंज हो जाएगी, कैसे, जैसे दा, तो दा किसमें चेंज हो जाएगा, इकारांत क्या हो जाएगा, दियते, पा, पियते, है ना। ये पा दा, ये क्या है, इसमें सब में ये अकारांत धातु है। क्या अकारांत धातु का अर्थ क्या होता है, उसके अंदर जो उपसर्ग होता है वो आ होता है। कैसे उपसर्ग, मतलब हम कह सकते हैं इसके अंदर आप निकालो कि the plus आ दा है, तो यहाँ पर आ आ रहा है ना, तो आ सब में क्या आ रहा है, उपसर्ग के रूप में आ रहा है। तो इसीलिए फिर ई इकारांत ई सब में ई जुड़ जाएगा। जैसे दा का दी ये पा का पी पियते, गा का गी ये तो यते यते शब्द यहाँ पर पीछे जुड़ते हैं। तो हम कह सकते हैं कि अकारांत धातुएँ इकारांत में परिवर्तित हो जाती है। तो समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? कमेंट करके बता दो भाई, बिल्कुल चलेगा। अब बात करते हैं आगे ग्रह। ग्रह के अंदर देखो र र की आवृत्ति हो रही ऋषि, ठीक है? तो ये ग्रह का ग्रह ग्रह है ना, चलेगा। अब बात करते हैं हम क्रमवाच्य की। तो क्रमवाच्य की अभी चल ही रहा है, तो अब उदाहरण की बात कर लेते हैं। जैसे सुरेश ग्रंथ पढ़ता है, ऊपर हमने कर्तवाच्य के अंदर पढ़ा था ना, सुरेश ग्रंथ पढ़ता है, तो वही वाक्य है, तो मैंने इसको क्रमवाच्य में बदल दिया। तो क्रमवाच्य के अंदर विभक्ति थर्ड विभक्ति आएगी, तो सुरेशेन ग्रंथ पठ्यते, तो यते आ गया ना पीछे, तो ये भी प्रथम विभक्ति है, ये भी प्रथम विभक्ति है, ग्रंथ पठ्यते, तो पठ्यते है ना विभक्ति। सुरेश सेन, सुरेश सेन ये क्या तृतीया विभक्ति है, रामेण है ना, रामेण रामाभयाम राम भय, तो इस प्रकार रामेण सुरेशेन ग्रंथ पठ्यते। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? राम विभक्ति पढ़ लेना, सारी विभक्ति आप पढ़ लेना, आपको आराम से पता चल जाएगा कि विभक्ति क्या होती है। चलेगा, अब बात करते हैं आगे। देखो अन्य उदाहरण की बात करते हैं। अन्य उदाहरण में जैसे राम पुस्तक लिखता है, तो राम पुस्तक लिखता है तो राम क्या करता है, पुस्तक लिखता है, तो जो क्रम होगा वो क्रिया के अनुसार चलेगा, तो बिल्कुल क्रम क्रिया के अनुसार चलता है इसके अंदर, क्रमवाच्य के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, राम पुस्तक लिखता है, तो चलेगा। अब जो राम पुस्तक लिखता है तो ये क्या है, कर्तवाच्य, ठीक है, क्या क्या वाच्य, ये कर्तवाच्य है, तो कर्तवाच्य है तो इसको हम क्रमवाच्य में बदलेंगे। तो क्रमवाच्य में बदलने के लिए क्या करते हैं, कर्ता को थर्ड विभक्ति में बदल दो, पुस्तक को आप प्रथमा विभक्ति में बदल दो और क्रिया को भी प्रथमा विभक्ति में बदल दो, तो बदल देते हैं। ये यहाँ पर क्या है, कर्तवाच्य है, तो देखो राम शब्द क्या है, एक वचन, ठीक है, एक वचन भी है और प्रथमा विभक्ति है, राम, ठीक है, राम रमो रमा, है ना। फिर पुस्तकम, तो पुस्तकम यहाँ पर क्या है, द्वितीय विभक्ति है, ठीक है। और लिखती, लिखती तो यहाँ पर पठती, तो पठती क्या है, प्रथमा विभक्ति है, तो उसी प्रकार यहाँ पर हो जाएगा। चलो क्रमवाच्य में बदलते हैं इसको। तो क्रमवाच्य में बदलने के लिए 311 फॉर्मूला याद रखो, 311 बेल्ट नंबर 311। तो बोलो भाई, राम शब्द की तृतीया विभक्ति रामेण है, पुस्तकम, तो पुस्तकम तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पुस्तकम, ठीक है। फिर लिखती का क्या हो जाएगा, लिखियते, यते जोड़ना है पीछे, ठीक है। पुस्तकम ये आपकी प्रथमा विभक्ति है, चलेगा। आ गया समझ में? चलो आगे चलते हैं। शिशु जल पीता है, तो पीता है तो पीता है तो पियते, पीता है तो क्या हो जाएगा, पियते, तो बिल्कुल पियते, तो यते यहाँ पर जोड़ना था किसमें, क्रमवाच्य के अंदर। अब देखिए यहाँ पर क्या है, शिशु जलम पीबती, तो पीबती आ गया पीछे, पीबती आ गया मतलब ये क्या कर्तवाच्य है, क्या है कर्तवाच्य, क्यों पीबती है यहाँ प्रथम विभक्ति है, और शिशु तो शिशु भी प्रथम विभक्ति है, जलम जलम बिल्कुल यहाँ पर द्वितीय विभक्ति है, तो ये तो कर्तवाच्य है। देखो संस्कृत के अंदर ये होता है कि आपको वाच्य पढ़ते ही, वाक्य पढ़ते ही आपको पता चल जाना चाहिए ये वाच्य किस, मतलब ये कि जो वाक्य है ये किस वाच्य का है? तो ये कर्तवाच्य का है। तो अब इसको बदलो आप कर्मवाच्य में बदलो, तो कर्ता किसमें बदल जाएगा भाई? तृतीया विभक्ति में, तो क्या हो जाएगा? शिशुना जलम, तो जलम, तो पीबती प्रथमा विभक्ति थी तो क्या हो जाएगा? इसको चेंज कर दो आप, प्रथमा विभक्ति में यहाँ पर पीछे क्या जोड़ना है? यते, तो पीयते हो गया। ये हो गया आपका कर्मवाच्य। चलो भाई, जहां तक मुझे लगता है आपको समझ में आ रहा होगा। अगला एग्जाम्पल ले लो, राम पाठ रमा पाठ पढ़ती है, तो रमा पाठ पढ़ती है तो पढ़ती है, तो यहाँ पढ़ती है, तो ये देखो, अब देखो इसके अंदर रमा प्रथमा विभक्ति, पाठ तो पाठम, देखो पाठम क्या है यहाँ पर द्वितीय विभक्ति, और पढ़ती है तो पढ़ती भी यहाँ प्रथमा विभक्ति, सीधी सी बात है ये कर्तवाच्य। कर्त को क्रम में बदलो, तीन सौ ग्यारह, तीन सौ ग्यारह मतलब रमिया पाठ पठीयते। चलो भाई ऐसे आपको बदलना है। जैसे मैं फल खाता हूँ, इसको बदलो आप, अपना बदलो, मैं फल खाता हूँ, अयम फल खादती, तो क्या हो जाएगा? अयम का मया फलम फलम खायते, यते यते, है ना। तो ये यते आते ही आप तो समझो ये क्रमवाच्य है। तो इस प्रकार आप कर्तवाच्य को क्रमवाच्य में बदल सकते हो। चलेगा, आप बात करते हैं भाववाच्य की ओर। तो भाववाच्य से पहले और पढ़ लेते हैं। देखिएगा, तुम गीत गाते हो तो त्वाम गीत गायंती, तो ये कर्तवाच्य है। तो 311, तो 311 तो क्या हो जाएगा? त्वा गीत, त्वा गीतम गाय, त्वा गीतम गीयते, है ना। तो ये हो जाएगा क्रमवाच्य। चलेगा भाई, ये तो आपका क्रमवाच्य है। तो क्रमवाच्य में क्या होता है? तीन सौ ग्यारह, ठीक है। और आपके कर्तवाच्य में होता है आपके 121 और क्रमवाच्य में होता है 311। देखो क्रम, क्रमवाच्य की बात करते हैं, रामे ग्रंथा पठयन्ते, ठीक है, ये क्रमवाच्य है, तो इसको कर्तवाच्य में बदल सकते हो तो दो सौ ग्यारह नहीं एक सौ इक्कीस, ध्यान रखिए प्रथमा विभक्ति रामे को राम में चेंज कर दे, ठीक है। देखो ये कर दिया ना, राम, रामे को राम में चेंज कर दे, रामा प्रथम बहुवचन हो जाएगा, ठीक है। फिर ग्रंथान, क्यों बहुवचन क्यों हुआ? मैंने यहाँ पर क्या कहा था, तो रामे ग्रंथा, तो ग्रंथा क्या है यहाँ पर? क्रमवाच्य में क्या होता है, जो क्रम होता है, क्रम के अनुसार क्रिया चलती है, तो क्रम यहाँ पर बहुवचन है, तो सीधी सी बात है क्रिया भी बहुवचन में आएगी, ठीक है। तो यही यहाँ पर ये करना है। देखो प्रथम पुरुष बहुवचन है, तो प्रथम पुरुष प्रथमा विभक्ति है और बहुवचन है, ग्रंथा, तो ग्रंथा क्या है, बहुत सारे ग्रंथ, तो बहुवचन है, तो यहाँ पर भी देखो क्या हो जाएगा, द्वितीय विभक्ति तो आएगी परंतु बहुवचन आएगा, बहुवचन आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, ग्रंथान पठंती, ठीक है, प्रथम पुरुष प्रथम विभक्ति और बहुवचन, ठीक है। इस प्रकार क्रिया के अनुसार बदलना है, ठीक है। और कर्तवाच्य के अंदर क्रम के अनुसार बदलना है, ठीक है। क्रम में देखो प्रथमा विभक्ति बहुवचन, प्रथमा विभक्ति बहुवचन, इस प्रकार आपको ध्यान रखना चलेगा। भाववाच्य के अंदर आपको इकतीस ध्यान रखना है बस, अरे तीन ही है, एक तो एक सौ इक्कीस, तीन सौ ग्यारह और इकतीस, बस ये ये याद रखें और आपके वाच्य कंप्लीट। चलो भाई भाववाच्य, भाववाच्य के अंदर जो कर्ता होगा क्या होगा? तृतीया विभक्ति होगा। जो क्रिया होगी वो क्या होगी? प्रथमा विभक्ति होगी। क्या होगी? प्रथमा विभक्ति। कर्ता और क्रिया दोनों का लेना देना है यहाँ पर, ठीक है। प्रथम पुरुष एक वचन की प्रयुक्त करते हैं, चलेगा। आत्मन, आत्मनेपदी की प्रथम पुरुष एक वचन की क्रिया यहाँ पर प्रयुक्त होगी। आत्मनेपदी की प्रथम पुरुष और एक वचन की क्रिया यहाँ पर प्रयुक्त होगी। जैसे रामायण पठ्यते, तो सीधी सी बात है इसके अंदर रामायण पठ्यते तो रामायण, राम क्या करता है? पढ़ता है, ठीक है। तो रामायण पठ्यते तो यहाँ पर जो कर्म का रोल है वो नहीं रहता है, तो यहाँ पर किसका रोल रहता है? क्रिया का रोल रहता है और कर्ता का, कर्ता और क्रिया का दोनों का रोल यहाँ पर रहता है। जहाँ पर कर्ता, कर्ता के अंदर तृतीय विभक्ति लगेगी और क्रिया के अंदर प्रथम विभक्ति लगेगी। देखो रामायण पठ्यते तो रामायण पठ्यते तो रामायण क्या है यहाँ पर? कर्ता, ठीक है, वो भी थर्ड विभक्ति, ठीक है। और यहाँ पठ्यते तो ये वहां पर देखो क्रमवाच्य में था, परंतु यहाँ पर सीधा क्रम नहीं है यहाँ पर, ठीक है, तो इसलिए हमने सीधा यहाँ पर भाववाच्य में ले लिया। तो रामायण पठ्यते तो रामायण पठ्यते तो पठ्यते क्रिया है, तो क्रिया क्या होगी यहाँ पर? प्रथम विभक्ति एक वचन, प्रथम विभक्ति एक वचन कौन सी होगी? आत्मनेपदी, ठीक है, चलेगा। जैसे मैं हंसता हूँ तो अयम हसामी, अयम हसामी तो देखो अयम हसामी तो मैं हंसता हूँ तो अयम हसामी, तो इसको बदलते हैं भाववाच्य में क्या हो जाएगा? मया हसिते, ठीक है, अयम मैं हंसता हूँ तो मैं हंसता हूँ तो ये क्या है? कर्तवाच्य। क्यों? कर्ता यहाँ पर क्या है? प्रथम विभक्ति, तो इसलिए क्या हो गया ये कर्तवाच्य। और यहाँ पर क्रिया देखो, क्रिया भी प्रथम विभक्ति है। मैंने क्या कहा था कर्तवाच्य के अंदर जो क्रिया जो कर्ता होता है वो क्रिया के अनुसार बदलता है। तो प्रथम वाच्य देखो कर्ता और क्रिया दोनों के अनुसार आपस में सम्मान है, तो इसीलिए कर्तवाच्य हुआ। तो इसको मैं भाववाच्य में बदलूंगा, क्या हो जाएगा? अहम का हो जाएगा मया, और हसामी का क्या हो जाएगा? हसीयत। है समझ में? तो इस प्रकार आप कर्तवाच्य को भी भाववाच्य में बदल सकते हो। चलो भाई और कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं। तुम लिखते हो या तुम लिखते हो, ठीक है, तुम लिखते हो, तुम लिखते हो तो त्वम लिखामी, ठीक है, तुम लिखते हो तो त्वम लिखामी, तो ये क्या यहाँ पर कर्तवाच्य, कर्तवाच्य क्यों है? देखो कर्ता और क्रिया, कर्ता एक, कर्ता प्रथमा विभक्ति और क्रिया भी प्रथमा विभक्ति है, तो कर, कर्तवाच्य को बदलेंगे हम भाववाच्य में, तो भाववाच्य में बदलेंगे तो क्या करेंगे? इकतीस, तो कर्ता को बदल दो आप, थर्ड विभक्ति में त्वा, और लिखते को क्या हो जाएगा? लिखिए थे। बस सीधी सी बात, आराम से याद हो जाएगा। ये आपका भाववाच्य था, ठीक है। जैसे अस्माभि गीयते तो ये भाववाच्य है, तो अस्माभि गीयते तो अस्माभि गीयते तो ये आप यहाँ पर क्या है? तृतीय विभक्ति तो है ही इसके अंदर और बहुवचन है, और इसके अंदर प्रथम, प्रथम विभक्ति एक वचन है, ठीक है। तो अब इसको कर्तवाच्य में बदलेंगे तो क्या करेंगे? इसको आप कर्तवाच्य में बदलते तो अस्माभि को आप प्रथमा विभक्ति में बदल तो क्या हो जाएगा? वही वयम। फिर गीयते गीयते यहाँ पर द्वितीय विभक्ति, द्वितीय विभक्ति में बदल तो क्या हो जाएगा? गायाम।
ठीक है, बस ये हो गया आपका। तो इस प्रकार आप बदल सकते हो और इस प्रकार आप कर सकते हो। तो ये आपको शॉर्ट्स, जो शॉर्ट नोट्स है वो कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और सबसे बड़ी बात है कि आपको समझ में आया या नहीं, इसका भी आप ज़रूर बताएं, क्योंकि एक तो आप ऐसे पढ़ते हो इस जिसके अंदर आपको दो तीन चार वीडियो देखने पड़ते हैं और एक आपको एक ही वीडियो के अंदर पूरे वाच्य समझ में आ रहा है, तो अच्छा है ना। अब थोड़े एग्जाम्पल भी इसके कर लेंगे अगले वीडियो में। अगर आप गुजारिश करते हैं, अगर आपका निवेदन हो तो बिल्कुल आपके क्वेश्चन भी करवा दिए जाएंगे। तो हमारे साथ बने रहने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर ले। धन्यवाद दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए।